अब आपने ये सुना होगा कि यार निहत्तों को नहीं पेलना चाहिए, निहत्तों को जाने दो, बकवास है, सब कुछ बकवास है। मैं सच्चाई बताता हूं, बोटों पे अत्याचार मत करो, बोटों को जाने दो। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back, back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG mobile gameplay video में। और इस मैच में यार मैं पेटी बनने के मुंह से मुंह से बच के बाहर आता हूं। मतलब एक टाइम के लिए यार मैंने छोड़ दिया था कि मैं बच भी पाऊंगा यहाँ से, उम्मीद ही छोड़ दी थी। लेकिन हाँ, जुगाड़ भिड़ा लेते हैं। खैर जो भी सीन होंगे थोड़ा आगे जाके होंगे। फिलहाल यहाँ नोवो आए हैं और आगे बंदे हैं और मेरे को एक भी गन ऐसी नहीं मिली जो दबा दब चले, बिल्कुल एक ही बार दबाने पे। इसमें बार बार दबाना पड़ता है। खैर जो भी हो, इससे पेटी तो बनानी पड़ेगी, नहीं तो क्या ही किया जा सकता है। तो आगे बढ़ता हूं मैं यही लेके।
अरे यार।
अब यहाँ पे मैं खोलता हूँ सकारेल और सकारेल पे छह एक्स लगा पड़ा है, वो भी पूरे जूम में। यार पता नहीं क्यों, लेकिन जमीन में गोलियां जा रही थी। खैर जो भी हो, मेरा टीममेट नॉक पड़ा है, अब संभालना पड़ेगा सीन, नहीं तो उसके साथ साथ मेरी भी पेटी बन सकती है। और उस नंगे बंदे की छलांगे देख के यार मैं हैरान हो गया। मेरे को लगा ठीक है यार ऊपर है, ऊपर से ही पेलेगा। भाई कूदते हुए बिल्कुल हवा से फायरिंग देते हैं। खैर मैं नीचे ही था तो पकड़ता हूं, पेटी बन जाती है एक की और एक बच चुका है। हाँ वही नंगा वाला बंदा बचा है, तो उसे पकड़ने के लिए फिर आगे बढ़ते हैं हम।
उसका लौंडा रिवाइव हो गया शायद।
और हमारे ये नंगे वाले भाई रिवाइव होके दोबारा से मेरे टीममेट को पेल देते हैं। सही है यार, कम से कम मैं तो जिंदा हूं और इस बार भागने नहीं देता मैं। मतलब यार एक बार रिवाइव हो गया बहुत ही बढ़िया, बार बार थोड़ी यार हलवा थोड़ी चल रहा है यहाँ पे। तो उसकी पेटी बनाई, अब बस एक आखिरी बंदा बाकी है। और ऐसा नहीं कि वो भागने जाएगा, बिल्कुल नहीं, वो भाई भी अपने पूरे जोश में रस करते हैं। और आजकल हर एक बंदा ये पावर रेंजर बना फिर रहा है, जिसे देखो नीले काले लाल पता नहीं कैसे कैसे कपड़े पहन के खेलते हैं। सही यार, मतलब आरपी का पूरा भरपूर फायदा उठाया जा रहा है। खैर जो भी हो, ये सारे पावर रेंजर यहीं पे ठिल जाते हैं, पेटी बन जाती है। अब ये लोग PUBG बंद करके सही में पावर रेंजर देख सकेंगे। और इसके बाद यार नोवो खाली टैप हो जाता है, गिने चुने चार बंदे।
बुरा हाल है यार, बहुत बुरा हाल है, खासकर तब से जब से लूट कम हो रखी है। खैर इसके बाद भगाते हुए जाएंगे गाड़ी और इधर उधर भटक के बंदे पे लेंगे, लेकिन उससे पहले हम धड़पड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्स बेट, जिसकी मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball, कद्दू बॉल और ई स्पोर्ट्स वगैरह पे बेट बुट लगा सकते हो। साथ ही साथ इसमें आपको सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा। और इसमें जीते हुए पैसे विड्रॉ करना बहुत आसान है, बिल्कुल हलवे की तरह, क्योंकि इसमें पेटीएम, पेपाल, गूगल पे, कद्दू पे, न जाने क्या क्या है। और इसमें कई सारे मिनी गेम्स भी होते हैं, तो आप वो खेल के भी पैसे कमा सकते हो। तो हाँ यार, अगर आपको इस सब चीज़ का शौक है आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हो। इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
गोली मार रहा
अब आपने ये जरूर सुना होगा कि यार लालच बुरी बला है, लेकिन देखो बॉट पे अत्याचार करना ना उससे चौदह गुना ज्यादा बुरा है। देखो आप सीन। अब देखो सामने वो एक बॉट भाग रहा था और उसे पेलने के लिए ये लोग ओपन में भगते हैं। अब आपने ये सुना होगा कि यार निहत्तों को नहीं पेलना चाहिए, निहत्तों को जाने दो, बकवास है, सब कुछ बकवास है। मैं सच्चाई बताता हूं, बॉटों पे अत्याचार मत करो, बॉटों को जाने दो, नहीं तो यही सीन होंगे यार जैसे इन दो बंदों के साथ हुए। भगते हुए जा रहे थे बॉट, बेचारे बॉट की पेटी बनाने, रास्ते में ही पकड़ लिया, अब इनकी पेटी बनेगी।
घुसूं?
और यहाँ पे बस फर्क इतना होता है कि यार अत्याचार कोई और करता है बॉट पे और पेटी पूरे के पूरे टीम की बन जाती है। अब देखो सीन क्या था, बॉट इधर पे नॉक हुआ था, तो मैं सोच रहा था यार मेरे को दिख जाए तो मैं पेटी बना दूं, है ना, मतलब यार तड़पना तो बंद होगा। लालची नहीं हूं यार, किल की लालच नहीं है मेरे पे, मैं तो भला चाहता हूं।
बात अब बोलते हैं।
<coughs> देखो मैंने नहीं पेला बॉट को, ठीक है, मैंने कोई अत्याचार नहीं किया, मैं तो बस बॉट को भगाना चाह रहा था कि भाई इधर मत आओ बॉट राजा, आप कहीं और चल दो। लेकिन हमारे भाई पीछे से बंदूक निकालते हैं और दे दबादब बॉट पे गोली चलाते हैं और यार एक ही गोली पे बॉट हिल जाता है। मैं तो बस भगाना चाह रहा था यार, मैं भला ही चाहता हूँ बॉटों का।
खैर भला चाहूं चाहे बुरा यार, उसकी सजा मेरे को बराबर मिलने वाली है। हाँ यहीं पे मिलेगी बहुत ही जल्द। गलत सीन होने वाले हैं। और जरा इस सांप को देखो, कहाँ लेटा पड़ा है बंदा।
अब चुप रहो।
और सांप एक ऐसी प्रजाति है PUBG में जो हर जगह कहीं पे भी कहीं पे भी पाई जाएगी, चाहे पीली हो घास चाहे हरी हो। खैर जो भी सीन हो, इस सांप को मैं धड़ पर लूटता हूं और सोचता हूं ठीक है यार, किल भी मिल गई, गन भी मिल गई, निकलते हैं यहां से। और फिर ये होता है। अब देखो अगर आपको याद होगा तो यार बॉट की पेटी मैंने नहीं मेरे टीममेट ने बनाई थी। अब देखो मैं बराबर जिंदा हूं, ज्यादा चोट भी नहीं आई है, लेकिन हमारे भाई नॉक पड़े थे। पाप चढ़ रहा है, बराबर पाप चढ़ रहा है। और इधर पे हमारे बचने की उम्मीद बहुत ही कम होती है, बिल्कुल ना के बराबर। बंदों ने फ्लैंक मार दिए हैं, बिल्कुल ओपन में खड़ा हूं और और गोली पड़ती है मेरे को। एक तो मेरे नेट सस्ते हैं, उसके ऊपर से ये लोग मौका तक नहीं दे रहे फेंकने का। यार कम से कम फेंक के तो देखूं, क्या पता कुछ हो ही जाए। खैर मैं इधर उधर वहां से कट लेता हूं क्योंकि देखो वहां पे नेट जोर से आएंगे, लेकिन फिर समो कट जाता है तो वापस यहीं आना पड़ता है दोबारा। और यहाँ पे हम लोग ऐसी जगह से बच गए जहां से यार बचने की उम्मीद लगभग जीरो टैप हो गई थी। फ्लैंक देख रहे हो बंदों के, एक बंदा घर पे बैठा है, दो बंदे कार लेके आ रहे हैं, फिर उसके ऊपर से एक बंदा और कहीं फ्लैंक मार रहा है। यार इनका गोलियों का नहीं पता, लेकिन फ्लैंक इन्होंने दबा के पेला। खैर जो भी सीन हो, यहाँ पे मैं धड़ पेड़ बच जाता हूँ और देख रहे हो मेरे टीममेट दो बार नॉक हो गया और मैं हर बार बचा रहा यहाँ पे। सही है यार, अच्छा हुआ उस बॉट की मैंने पेटी नहीं बनाई, वैसे पेटी बनाता तो 27 किलो थी। खैर जो भी सीन हो, यहां से हम निकलते हैं क्योंकि आगे फ्लेयर वगैरह चल रखी है और दोबारा से उस घर पे जा रहे हैं जहां तुम्हारा भाई डेढ़ आईक्यू गेम प्ले करता है। और यार इस बार भी वो डेढ़ आईक्यू गेम प्ले काम कर जाता है, पता नहीं क्यों।
अब मेरा मन तो बहुत कर रहा था कि गाड़ी सीधा ठोक दूं, लेकिन पेटी भी बनती फिर। और इधर आए हुए ठीक से 10 सेकंड नहीं हुए हैं और गोलाबारी चालू हो जाती है। तो मैंने देखा यार मेरे पे भी एक जलती बोतल में आग पड़ी है, तो मैं सोचता हूँ क्यों ना फेंक के देखा जाए। और वो जलती बोतल इतने खतरनाक जगह पे जाती है कि यार क्या ही बताऊं, वो टिन का छज्जा पड़ा है वहां पे जल रही आग, अरे कद्दू कुछ नहीं उखड़ेगा वहां आग लगाने से। और इनके नेट देखो ये भी खतरनाक हैं भाई, इतना ज्यादा कुक करके फेंक रहे हैं कि यार हवा में ही फट जाए। और एक बात अच्छी हो गई है मेरे लिए कि मेरे पे नेट नहीं पड़े हैं, कम से कम यार टाइम तो वेस्ट नहीं होगा, गन से ही काम करेंगे।
ऊपर ही है।
और आज के बाद से मैं सोच रहा हूं यार बॉट पेलना ही छोड़ दूं। देख रहे हो मेरा टीममेट बॉट पेलने के बाद तीन तीन बार नॉक हो चुका है और मेरे को कद्दू कुछ नहीं हुआ है, मैं बिल्कुल खड़ा हूं अभी तक। लेकिन यार अपनी केडी भी तो देखनी है, तो बॉटों को तो पेलना ही पड़ेगा। खैर जो भी सीन हो, यहाँ पे मैं जाता हूँ और सीधा वही करता हूँ जो मैं हजारों बार कर चुका हूँ, और ये हजारों बार काम करती है।
मैं आ रहा हूँ।
और हमारे इस भाई का प्री फायर से हजार गुना ज्यादा तगड़ा रिलोड था यार। मैं देख रहा हूँ क्या मजे से रिलोड कर रहा है, इधर उधर हिलते हुए यार गन की गोलियां बदल रहे हैं भाई। खैर जो भी सीन हो, हजार आईक्यू, हजार क्यों कह रहा हूँ यार, क्या हो गया मेरे को। डेढ़ आईक्यू गेम प्ले फिर से काम करता है। ऊपर चढ़ता हूँ और सीधा दो बंदों को लपेट लेता हूँ। उसके बाद ये बंदा पूरी जान लगा देता है, प्री फायर दबा के देते भाई, लेकिन यार बस गोलियां ही बर्बाद हुई, पेटी फिर भी बनी। खैर जो भी हो, उसके बाद सर्कल काफी छोटा हो चुका है और बंदे भी गिने चुने बाकी हैं। और यार मैं ये बिल्कुल नहीं चाहता कि ये आपस में ठिल जाएं, तो जहां पे भी जाना होगा यार दबा के रश करना पड़ेगा, नहीं तो गेम प्ले कैसे बनेगा।
गाड़ी पे। वो गाड़ी आ रही है।
और ये गाड़ी वाले बंदे अपनी पूरी चौड़ में घरों की तरफ बढ़ रहे हैं और घरों पे भी दबा के बंदे बैठे हैं। इसका एक ही मतलब है, एक्शन होने वाला है।
भी लौंडे है। राइट में भी लौंडे है, लेफ्ट में भी लौंडे।
और यहाँ पे एक और बार एक चमत्कार हो जाता है।
दो गए। एक गए कि दो गए? ओ भाई गलत नहीं डल गया।
ਖੜ ਜਾ ਹੁਣ।
हो गया।
ਭੈਣ ਦੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਉਹ ਯਾਰ ਕਾਹਨਾ ਪਾਇਆ ਕਰ। ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਬੰਦਾ ਮਾਂਜ ਰਹੀ ਉਹ ਹੋਰ ਨੇ ਉਹ ਹੋਰ ਨੇ।
कितने किलो था यहाँ पे?
और ये लोग ऑल पे कुछ तो कह रहे थे, लेकिन यार जिस हिसाब से मैंने थर्ड पार्टी की है ना दो स्क्वाड के बीच, मेरे को कहीं से भी नहीं लगता कि यार तारीफ हो रही होगी। और पैंट पुंट भी कुछ सुना था मैंने, तो यार गालियां पक्का पड़ी है मेरे को यहाँ पे। खैर अपनी हरकत ही ऐसी है, क्या ही कर सकते हैं। और इसके बाद अब गिने चुने तीन बंदे बाकी हैं। अब देखो अगर इन तीनों के तीनों को नहीं पेला ना तो यार 25 किल पे अटक जाऊंगा, बहुत बुरा लगता है। तो मैं बंदरों की तरह ऊपर छत पे चढ़ जाता हूं। अब ये तीन बंदे कहीं पे भी हो सकते हैं, कहीं से भी पेटी बना सकते हैं, लेकिन यार कुछ पाने के लिए कुछ लेना पड़ता है। तो मैं इधर छत पे आ जाता हूं और बस बंदे ढूंढ रहा हूं। और आखिरकार जाके एक बंदा दिखाई देता है, पत्थर पे छुपे हैं हमारे भाई।
भी एडब्ल्यू में शायद। एम टू फोर। मुझे एक दिख गया, लास्ट वाला भी दिख नहीं दिखा। ना ना नहीं दिखा, नहीं दिखा, मुझे लगा बंदा है।
अब आगे मेरे ख्याल से दो दो बंदे बैठे पड़े हैं, मैं गोलियां चला रहा हूं पूरे ध्यान से। उतने में ही मेरा टीममेट बोलता है भाई मेरे को बंदा दिख गया। मेरी फट गई यार, मैंने बोला ये पेटी बनाएगा मेरी। बाद में पता चलता है कद्दू कुछ नहीं दिखा होता। सही है यार, बेवकूफ बनाओ मेरा। खैर जो भी सीन हो, मेरे को लगता ऐसा है पहले कि उस पत्थर पे दो ही बंदे बैठे होंगे, लेकिन मैं गलत होता हूँ। असल में वहां पे तीन तीन बंदे बैठे पड़े हैं और यार जगह कम पड़ती है तो एक बंदा भगने लगता है।
अब लग गया वो।
मतलब नॉक किया है, नॉक होगा। एक गाड़ी के पीछे है अभी। देखना है मुझे।
और इस टाइम पे जब ये बंदा भी नॉक होता है ना, मैं समझ गया इन्होंने पूरा डेरा डाल रखा था एक पत्थर पे। मतलब इतना बड़ा भी नहीं है यार पत्थर, ठीक ही ठाक पत्थर है, उस पे तीन तीन बंदे बैठे पड़े थे। अब देखो एक तो दूर भग गया है तो उसकी पेटी बनना तो लगभग तय हो चुका है, लेकिन बस ये दो बंदे इधर पे जिंदा होते हैं और उसके ऊपर से भाई लोग ने समोक भी बना दिया। अब ये लोग समोक करते हैं और मैं दबा दब तीन नेट फेंकता हूं, जिससे कुछ भी नहीं होता। अब मैं लगभग तीन नेट बर्बाद कर देता हूं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। देखो मैं बहुत बड़ा बेशरम हूं, तो मैं अपने टीममेट को बोलता हूं भैया जरा अपने नेट दिखाना, इस बार पक्का पक्का फोड़ूंगा नेट से किसी को। तो चार नेट और मिलने वाले हैं।
भाई चढ़ क्यों नहीं रहा ऊपर? चढ़ जा भाई। अबे
और उस बंदे की चौड़ बहुत अलग लेवल पे है भाई, बंदे पे हेलमेट तक नहीं है, बिल्कुल भूरा टोपा दिखाई दे रहा था। उसके बाद भी हमारे भाई पीक करे जा रहे हैं यार। देखो जोश हो तो इस लेवल का हो, नहीं तो यार आलसी पड़े रहो। खैर मेरे टीममेट को पता ही नहीं चल रहा होता कि यार छत पे कैसे चढ़ना है, और आखिरकार जाके भाई दूसरे दरवाजे से आते हैं। और वहां पे मेरे ख्याल से एक और ऐसा बंदा हो गया है जिसके पास हेलमेट नहीं बचा होगा, मेरे ख्याल से उड़ जाना चाहिए। और यार मेरे को देखते ही देखते चार नेट और मिलते हैं।
इजी मार फेंकियो नेट कहीं ऐसी फेंक देना ना।
और अब जो मैं बोलने वाला हूं आप उस बात का विश्वास नहीं करोगे, मेरे को कद्दू कोई शर्म नहीं है, बिल्कुल जीरो शर्म। हाँ इतना ढीठ हूं मैं। खैर जो भी सीन हो, अब देखो नेट भी खत्म हो चुके हैं, मेरे ख्याल से पेटियों में भी नहीं बचे होंगे नेट। तो यहीं से अब नॉक करके रस रुस करना पड़ेगा, क्योंकि यार मैं नहीं चाहता ये लोग जून से ठिल जाए बाद में। तो बस इंतजार कर रहा हूं कि एक और बार कोई सर दिखाए अपना। और कम से कम आठ दस नेट बर्बाद करने के बाद मैं बोलता हूं यार ऐसे काम नहीं चलेगा, अब तो रस ही करना पड़ेगा। तो पत्थर के पीछे ही बैठे हैं और मैं भी रस कर देता हूं।
क्यों आखिर क्यों, मैं नहीं समझ पा रहा हूं। वो बंदा अभी तक टोमी गन चला रहा है भाई, बहुत ही बढ़िया। और वो वही बंदा था जो बगैर हेलमेट पीक पाक दे रहा था। और इससे बस एक ही चीज सीखने को मिलती है, गन आप पे कोई भी पड़ी हो, जिंदगी में चौड़ होनी चाहिए यार, जज्बा होना चाहिए। अब जज्बा उस बंदे में बहुत था, लेकिन पेटी बन गई, तो क्या ही कर सकते हैं। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते जो ये आखिर में चार पांच गलती से हेडशॉट पेले यार, इसके लिए और वहां पे जो बड़ी मुश्किल से बचे उसके लिए यार लाइक ठोकना मत भूलना, बिल्कुल ठोका पीटी करके नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे ही गलत सीन वाले गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। और यार जाते जाते एक एक्स बेट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।